हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट्वेल दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कि रीडिंग कम्प्रेहेंसन यानि की गध्यान्स किस तरह से हम कर सकते हैं दोस्तो ये एक ऐसा टोपिक है जिसके अंदर हम 5 के 5 कोश्चन गलत भी कर सकते हैं और 5 के 5 कोश्चन राइट भी कर सकते हैं इसमें वस थोड़ा सा ध्यान देने की आवशकता है और अगर हम ध्यान से reading comprehension को अच्छे से करें तो 5 के 5 question हमारे right हो सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना मैं आपको इसमें कुछ बाते बताने वाला हूँ और live हम एक reading comprehension करने वाले हैं तो इसमें हम देखेंगे किस तरह से हम असानी से इसको solve कर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तो यहाँ पे जो मैं आपको बात बताने वाला हूँ वो आप चाहे हिंदी का reading comprehension हो चाहे English का हो किसी पे भी लागू कर सकते हैं और बिलकुल असानी से आप reading comprehension solve कर सकते हैं तो चली हम बात करते कि किस तरह से हम उसको solve करें दोस्तो सबसे पहली बात इसके अंदर यह आती है कि जो भी reading comprehension है जब हम पढ़ना सुरू करें तो उसे पूरे concentration के साथ उसे पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है कई वार क्या होता है कि हम वैसे ही पढ़ लेते हैं और फिर बाद में समझते हैं कि पता नहीं से ने क्या कह दिया और एक जो चीज होते हैं दोस्तों reading comprehension के अंदर जो line ने होते हैं बहुत बड़े-बड़े sentences उसमें दिये हुए होते हैं तो हमें सुरू से ध्यान देना होता है कि यह क्या बात कर रहा है और लाश में इसने क्या बात कही है तो वो सारी की सारी बाते हमें समझना जरूरी है और उसे समझने के लिए हमारा ध्यान लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है उसके अंदर और एक और जो चीज है दोस्तों reading comprehension के अंदर जिसमें हम बहुत ज़्यादा confused होते है कि सबसे पहले हमें question पढ़ने चाहिए या पूरा का पूरा reading comprehension पढ़ना चाहिए देखिए इस बात इसके उपर अलग-लग लोगों के अलग-लग विचार हो सकते है लेकिन हमारे अंशार सबसे पहले हमें question पढ़ना चाहिए और question के अंदर जो भी important चीज है उनको हमें highlight कर लेना चाहिए या उनके नीचे underline कर लेना चाहिए और उन्हीं चीजों उनके जो keyword जो होते है यानि कि मुखे मुखे जो सब्द होते है उनको underline करना चाहिए और वही reading comprehension के अंदर हमें देखना चाहिए कि कहां पर use हुए है और फिर उन्हीं line को दोबारा पढ़ना चाहिए और ऐसा करके दोस्तों आप असानी से अपना time बचा सकते हैं और असानी से question को और reading comprehension को समझ सकते हैं और उसके बाद दोस्तों यह है कि अगर आप बहुत अच्छे से reading comprehension जल्दी करना चाहते तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास कीजिए जैसे अभी हमारे पास UGC net में time है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा reading comprehension करके देखे daily का एक decide कर लीजिए कि एक मेरे को करके देखना है और उसमें करके देखे जो भी आपकी गल्ती निकल रही है उसको analysis कीजिए कि हमारी गल्ती कहां पे हो रही है क्यों हमारा question है वो गलत हुआ है ठीक है तो ऐसा करोगे तो आपको जो language है वो बहुत जल्दी असानी से सांजमयानी शुरू हो जाएगी और दोस्तों अब हम बात करते हैं एक हमारे पास ये reading comprehension है ये हमारा था January 2017 के question paper में आया था ये हम करने की कोशिस करते हैं कि किस तरह से इसे हम जल्दी से कर सकते हैं तो वही बात दोस्तों सबसे पहले मैंने बात की थी कि सबसे पहले हम question देखेंगे question के अंदर जो जो चीजे हैं उनके जो keywords वगरा हैं उनको हम highlight कर लेते हैं जैसे question number 1 इसमें इन्होंने कहा है कि पिछले महायुद का भारते सहित्य पर क्या प्रभाव पड़ा तो इसके अंदर हमने highlight कर लिया कि पिछले महायुद का सहित्य पर प्रभाव ये तीन चीजे हमने यहाँ पर highlight कर ली ये चीज आपको ध्यान में रखनी है अब आगे हम बात करते से, Q8, अपने अंतिम महागरंत है, टेस्टामेंट में टैगोर ने किसकी अभी व्यक्ति की, और आगे हम बात करते से Q9, महायुद के समय भारते बुद्धी जीवयों की क्या सोच ती, यहाँ पे हमने यह तीन दुवारा फिर नौट कर लिए कि महायुद के समय में भारते बुद्धी जीवियों की सोच यह चीज हमें पता करनी है तो दोस्तों अभी के लिए हम केवर और केवल या तीन कोशन लेके चलते हैं और उसके बाद में हम जो दो-तीन और कोशन वच खेंगे वो हम बाद में देखेंगे सबसे पहले ये तीन कोशन लेके चलते हैं और अब हम reading comprehension जल्दिशे पढ़ने की कोशिश करते हैं और उसे समझने की कोशिस करते हैं तो चली दोस्तों अब हम सुरवात करते हैं इसमें देखे अंतिम महायूद जिसने आधनिक विशो की अधार सिला को लग भग विकमपिंत कर दिया भारती साहित्या पर सवलंप प्रभाव ही डाल सका अब यह देखे दोस्तों यहाँ पर क्या गया ना साहित्या पर सवलंप प्रभाव ही डाल सका अंतिम महायूद अब देखे यहाँ पर हमने यह नोट कर लिया चीज़ और यह देखे यह हमारी कहाँ पर यह थी ये देखे पिछले महयुद का भारतिय सहित्य पर परभाओ ठीक है तो ये चीज हमने यहाँ पर देख ली तो चलिए हम थोड़ा आगे और पढ़ते हैं पहले इसको अंट्रलाइन कर लेते हैं ये हो गया ये हो गया ये हो गया अब आगे देखते हैं यह हिंसा के विरुध आम रूप से बढ़ावा देने की परवर्ती तथा पस्चिमी दुनिया की मानविय विग्यप्तियों के बारे में मोहो भंकी स्थिती को परकृता से अभिव्यक्ति देने में ही सिम्टा रहा अब देखी इसकी हम पूरी बात पढ़तें यहां से लेके यहां तक पढ़तें अंतिम महायूद जिसने आधुने की विष्व की अधार सिला को लगभग विकम्पित कर दिया भारते साहित्य पर सवलम परभाव ही डाल सका यह हिंसा के विरुध आम रूप से बढ़ावा देने की परवर्ती तथा पस्चिमी दुनिया की मानुए बिगम्तियों के वारे में मोह भन की स्थिति को प्रकरता से अभिव्यक्ति देने में ही सिम्टा रहा और दोस्तों एक चीज मैं बता दू कि जो हिंदी के रीडिंग कम्प्रेंशन होते वो थोड़े से मुश्किल हो सकते हैं उनके जो मीनिंग होते हैं वो हमें नहीं पता चलता दोस्तों तो उन्हें हमें थोड़ा सा समझने की कोशिश करनी है अब देखिए यहां तक हमने प पड़ा इसने यह दिया तो दोस्तों यह नहीं होगा क्योंकि हमने देखा कि परभाव तो पड़ा है कुछ ना कुछ वहां पर हमने पड़ा था आगे देखते हैं इसने हिंसा की विरुद जना अक्रोस बढ़ा दिया यह हम एक वर डाउट के लिए रख लेते हैं अगला है इसने साहीते की नियू को हिला दिया दोस्तों उसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं था कि इसने साहीते की नियू को हिला दिया तो अप्सन नमबर थरी भी गलत हो जाएगा इसने पस्चिमी दुनिया को परवल समर्थन दिया ठीक है अब हमारे पास दो अप्सन है एक तो यह इन दोनों में हम देखते कि कौन सा सही होगा इसने पस्चिमी दुनिया को परवल समर्थन दिया एक तो ये चीज ध्यार में रखते हैं दूसरा इसने हिंसा के विरुद जन्नाकरोस बढ़ा दिया अब देखे यहां पर इसे दोबारा पढ़ने की कोशिश करते हैं अब ये द परखरता से अभीवक्ति देने में ही सिम्टा रहा तो यहां पे आप देख सकते हैं दूसतो हिंसा के विरुद आम रूप से बढ़ावा देने की प्रवर्ति यहां से हमें पता चल रहा है तो यहां से हमारा जो आंसर आएगा दोस्तो वो हमारा ओप्सन न्मबर 2 हो तो दोस्तों यहां से आप देख सकते कि किस तरह से हमने इसका अंसर निकाला और आगे हम बात करते दोस्तों आगे हमारे पास अपने अंतिम महागरंत टेश्टामेंट में टैगोर ने किसकी अभिव्यक्ति की अब ये देखते दोस्तों आगे इसे पढ़ने की कोशिश करते ह अब देखिए इसमें इसकी परमुख अभी व्यक्ति टैगोर की अंतिम कवीताओ एवम उसके अंतिम महागरत काईसिस इन सिविलाइजेशन के माध्यम से हुई इस समय भारत का बुद्धी जीवी वर्ग एक नैतिक अंतरदवन्द की दसा से गुजर रहा था अब देखिए इसे दोबारा से पढ़ने की कोशिश करते हैं दोस्तों ये जो लाइन ना ये ये पिछली लाइन से जुड़ी हुई है ये देखिए अब इसने क्या कहा है इसकी मुखर अभी व्यक्ति किसकी मुखर अभी व्यक्ति वो हमें पता होना चाहिए ना तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों यह हम यहां से पढ़ना सुरू करेंगे तब जाके हमें यह अच्छे से समझ में आएगी यह हिंसा के विरुध आम रूप से बढ़ावा देने की परवर्ती तथा पस्चिमी दुनिया की मानुविय विगत्तियों के बारे में मोह भंकि स्थिती को परक्रता से अभिव्यक्ति देने में ही सिम्टा रहा इसकी मुखर अभिव्यक्ति टेगोर की अंतिम कवीताव उनके अंतिम महागरंथ क्राइसिज इन सिविलाइजेशन के माध्यम से हुई इस समय भारत का वुद्धी जीवी वर्ग एक नैतिक अंतरदवन्द की दसा से गुजर रहा था यहां तक हमने पढ़ लिया दोस्तों अब हम कोर्शन पे जाते हैं कोर्शन में उन्होंने क्या कहा है अब देखिए अपने अंतिम महागरंथ टेश्टामेंट में टेगोर ने किसकी अभी व्यक्ति की अब देखिए ओप्शन नमर एक सुभास बोस को समर्थन दिया नहीं दोस्तों इसका तो कोहीं पर जिकरी न यह भी हम नहीं कह सकते दोस्तों इंगलेंड का वहाँ पर कोई जिकर नहीं हुआ देशों की मुक्ति को प्रोत्सान परदान किया अब दोबारा देखते दोस्तों उसको हम दोबारा पढ़ते कि उसमें क्या कहा है यह हिंसा के विरुद आम रूप से बढ़ावा देने की प इसकी मुखुर अभी व्यक्ति अब देखे दोस्तों यह आ गया ना इसकी मुखुर अभी व्यक्ति के बारे में इसकी अभी व्यक्ति किसने की थी टैगोर की अंतिम कवीता और अंतिम महागरंत के अंदर इसकी होई थी तो दोस्तों यहां से जो हमारा आंसर निकल के आ रह हब है और पहले हमने देखा था न दोस्तों कि यह जब हमने सक लिया था कि यह option number two । नहीं होगा लेकित जब हमने ध्यान से देखा तो इसका devon listener देने की हमें आव्षकता है और आगे हम बाद करते हैं दोस्तों आगे हैं हमाले पास महायुद के समय भारती वुद्धी जीवियों की क्या सोच थी अब हम ये देखते दोस्तों आगे इसको पढ़ते हैं अब देखिए इस समय भारत का वुद्धी जीवि वर्ग एक नैतिक अंतरदवन्द की दसा से गुजर रहा था एक और जहां में संकटी घड़ी में इंगलेंड के अदम्य साहस के परतिशानवुक्ती व्यक्त किये वगएर नहीं रहसका जिसमें रूसी लोग निश्ठूर नाजी सेन्य सकती से लोहा ले रहे थे चीन जापान की सेनाओं को वुटो तले रोंदा जा रहा था वहीं दूसरी और अपना ही देश अपनी ही धरती की सेन्य सकती के नियंतरण में था भारतिय सेना सुहाच चंदर बोस के नितरताओं में दूसरी और से उनके देश के मुक्तिका प्रयास कर रही थी अब यह देखिए यहां पर देखिए दोस्तों कितना बड़ा संटैंश बना दिया इन लोगों ने यहां से लेके एक और से लेके और कर रही थी इतना बड़ा संटैंश बना दिया एक बार फिर कोशन पढ़ते हैं कोशन में इन्होंने क्या दिया और क्या क्या ओप्शन है अब देखे, महायुद के समय भारते वुद्धी जीवों की क्या सोच थी, वे रूसी लोगों के कष्ट के परती उदासिन थे, ये चलो देखते हैं, डाउट के अंदर रख लेते हैं, वे जपानी सेन्य सक्तिवाद के पक्स में थे, ये भी हम देखते हैं, क्या है इसका, उन ये निकल के आगया, उप्सन नमबर फोर, ये देखिए, ये हमने पढ़ा, कितनी वार पढ़ा यहां पे, ये देखिए, यहां पे है न, इंगलेंड के अदम में सहस के परती सहनुपती व्यत की, यहां से देखिए, यहां से निकल गया अपना, कितना असान निकल गया, कित देखते हैं दोस्तों आगे हमारे तीन कोशन और रहे गए भारती साहिते में सरजनात्मक उर्जा को सनहित करने वाले कारकों की पहचान कीजिए अब देखे इसने क्या कहा है भारती साहिते में सरजनातमक उर्जा को सनहित करने वाले कारकों की पहचान कीजिए यानि कि भारती साहिते में सरजनातमक उर्जा को एकठा करने वाले फैक्टर के बारे में हमें पता करना की कौन कौन से है तो चलिए दोस्तों अब हम दोबारा से गद्यान्स को देखते हैं उसको पढ़ते हैं आगे क्या है अब देखी हमने कहां तक पढ़ा था यहां तक हमने पढ़ लिया था अब हम आगे बात करते हैं निष्ठाओं के ऐसे दवंद में किसी भी परकार की सरजनातमक परवर्ती के परष्ठोफून की कलपना नहीं की जा सकती। यह सहे जी अनमानित किया जा सकता है कि 1947 में भारत की सवतंतरता प्राप्तिजों मित्र राष्टरुक के आविर भाव क्रम में महत्तोपूर्ण हैं त कर रहा है दोस्तों यहां पर हमें ध्यान देना कि यहां पर इन्होंने का है कि सरजनातमक उरजा के यहां पर विस्फोट की बात हो रही है और वहां पर सनहित की बात हो रही थी यह फैलाने की बात हो रही है ठीक अब आगे देखते दोस्तों नी संधे ऐसा हुआ किंतु सि पर पाकिस्तानी आकरमन तथा बाद में बंगला देश में उनके अत्याचारों ने ममर्स परशी लेखन को प्रेरित किया ठीक यहां तक हम इस चीज को पढ़ते हैं अब देखी इसने यहां पर क्या चीज निकल के आ रही है कि जो नर्संसार हुआ और जो विभाजन हुआ और आकरमन जो हुआ इन सभी चीजों ने क्या किया जितने भी अत्याचार हुए ममर्स परशी लेखन यानि कि जो ममर्स परशी होता है जो दिल को छोने वाला और जो इमोशनल हम कह सकते हैं उस लेखन को इसने प्रेरित किया था उन चीजों को प्रेरित किया था ठीक है यहां तक हमने पढ़ ली और एक जो चीजा मैंने आपको पहले बताए थी यहां पे यह देखिए सरजनातमक उरजा के विसफोट यैनि कि ये सरजनातमक उरजा फैल गई थी हमने फैलने की बात नहीं है कोशन के अंदर कोशन के अंदर उन में सनहित करने की बात है यानि की एकठा किन कारणों से हुई ठीक है तो अब हम दोबारा कोशन देखते हैं दोस्तों कोशन में क्या है और फिर आन से निकालने की कोशिश करते हैं भरती साहिते में सरजनातमक उर्जा को सनहित करने वाले कारकों की पहचान कीजिए अब हम इनके पढ़ते हैं अपनी ही धर्ती का सेन्य आधिपत्य चलिए आगे देखते हैं अपनी वेसिक आधिपत्य का पर्तिरोध नहीं वहाजन सवरूप अंतर भूत तिवर यंत्रना ये भी देखते हैं चलो मित्र राष्ट्रों की विजे अब देखिए इनके अंदर एक चीज आप प अपने गध्यान्स पे अब देखिए इसके अंदर यहाँ पर इन्होंने कहा है कि विभाजन की यंतरना नरसंसार लाखों लोगों को विस्थापित होना और उनमें यनकी अत्याचार बगरा इन सारी ये जितने भी दुख हुए इन सभी के कान हमारे अंदर ज्यादा जड़े के लिखने की भावना उत्पन हुई यहाँ पर आप देख सकते की लेखन को प्रेरित किया ठीक है और उसी से हमारी उर्जा बढ़ी तो यहां से कहीं ना कहीं हमारा जो आंसर निकल रहा है कि जो भी जितने भी अत्याचार हुए उन्होंने हमें प्रेरित किया ठीक ठीक है तो अब हम दोबारा से कोशन पे जाते हैं और इसका देखते की क्या कोशन क्या आंसर इसका आ सकता है अपने ही धरती का सेन्ने आधिपत्य नहीं दोस्तो इसके अंदर यह बात नहीं हुई यह बात हुई थी पहले सुभास चंदर के बोस में जब उन्होंने वो कर यह था पहले हमने तीन चार लाइने पड़ी थी तो वो नहीं है अब देखी अपनी वैसिक आधिपत्य का परतिरोध यह बात भी नहीं हो रही दोस्तो उसके अंदर विभाजन सवरूप अनुभूतित तिवर यंतरना यह चीज हो सकती है दोस्तो मित्र राष्ट्रों की व विभाजन सवरूप अनुभूत तिवर यंतरना अब देखी विभाजन की बात हो रही नहीं है इसके अंदर यह देखी हमने यह कहा था कि कहा गया कहा गया विस्थापित होना विस्थापित मतलब विभाजन देश की विभाजन की यंतरना यह देखी यह आ गया सिगरी दे हमारा जो आंसर है option number 3 आ जाएगा हमारा ये आ जाएगा विभाजन सवरूप अनुभूत तिवर यंतरना दोस्तों ये थोड़ा मुश्किल तो होता है मैं मानता हूँ गद्यांस लेकिन हमें बहुत अच्छे तरीके से इसमें सोच के चलना पड़ता है कि क्या आंसर आएगा क लेकिन इसके अंदर हमें सोचना पड़ता है दिमाग लगाना पड़ता कि क्या हो सकता है ठीक है तो इसमें हमें बिल्कुल डायरेक्ट आंसर नहीं मिलेंगे हमें थोड़ा सोचना पड़ेगा अब हम आगे बात करते हैं दोस्तों कस्मीर तथा बंगाल की तरास्दी से जन पर कहां गया वो इसी लाइन में था कहीं पर कस्मीर तथा पाकिस्तान है यहां से यहां से दुबारा पड़ते दोस्तों महात्मा गांधी की सहादत की घटना के साथ कस्मीर पर पाकिस्तान आकरमन बाद में बांगला देश में उसके अत्याचारों ने ममर्स परशी लेखन को प्रेवित किया अब देखी इस कारण बंगाल हिंदी कस्मीरी पंजाबी सिंदी तथा उर्दु ने महतोपुर्ण लेखन अब देखी इस कारण बंगाल हिंदी कस्मीरी पंजाबी सिंदी तथा उर्दु में महतोपुर्ण लेखन सामने आया किंतु केवल ममर सपर्शी अथवा भावपुर्ण लेकन अपने आप में साहित्य को महानता प्रदान नहीं कर सका इन आपदाव के उपरांत भी जो उत्सा है वं आतव वल का कोश बना रहा वो राष्ट्रिय पुनर निर्मान तथा अर्थी के विकास में आतम साथ हुआ अब ये देखे दोस्तों ये अब मैं दोवारा पढ़ने की कोशिस करना ताकि आपको अच्छे से समझ में आज है अब देखे यहां पे अब देखे दोस्तों यहां से कस्मीर पर पाकिस्तानी आकरमन तथा बागबाद में बांगला देश में उसके अत्याचारों ने ममर्स परशी लेखन को प्रेवित किया ठीक है ये हो गया और उसके कारण क्या हो इस कारण बंगला हिंदी कस्मेरी अंजावी सिंदित था उर्दो में महतोपुर्ण लेखन सामने आया ये बात भी ठीक है किन्तु केवल ममर्स परशी अथवा भावपुर्ण लेखन अपने आप में साहित्य को महांता परदान नहीं करता ठीक है ये बात भी इन आपदाओं के उपरांत भी जो उत्सा आतम बलका कोस बना रहा अब देखिए वो राष्ट्रिय पुनर निर्मान तथा आर्थे के विकास में आतम साथ हुआ ठीक है वो जो हमने साहित्य लिखा था उससे क्या हुआ और ये देखिए जब पाकिस ये देखिए जब आकरमन हुआ बांगला देश वगरा पर उनका विभ जो आंसर है वो क्या आएगा अब देखिए कस्मीर तथा बंगाल की तरासदी से जनहित प्रवाव क्या थे तो इसमें देखिए दूसरे देशों का संका भाव नहीं दोस्तो अगला है पर्ति दवंदीता की निरंतरता ये भी नहीं कह सकते दोस्तो युद का खत्रा ये भी की थी कि कस्मीर और बंगला देश की तरासदी हुई तो लोगों ने बहुत जादा अच्छे तरीके से लिखना शुरू कर दिया और उस लिखने से क्या हुआ हमारा राष्ट्रे पुनर निर्मान हुआ और आर्थिक आतम साथ हुआ ये दो चीजे हुई थी और आगे हम बा बात कर रहे हैं यहां पर अगर आपने देखा होगा तो हम बात कर रहे हैं साहित्य की बात कर रहे हैं लिटरेशर की बात कर रहे हैं भारते साहित्य यहां आ गया फिर यहां पर मान गरंत की बात होगी और उसके बाद में जैसे कि ममर्स परशी लेखन को प्रेरित किया और उसके बाद में फिर ये क्या हुआ? कि ये देखे हिंदी, उर्दू सामने आई और यानि कि हर जगह साहित्ते की बात यहाँ पे चल रही है तो कही न कहीं जो हमारा अंसर होगा वो साहित्ते से रिलेट्टिड होगा तो हम देख लेते हैं यहां पर क्या अंसर हो सकता है देखिए इसके अंदर ओप्सन नमर ए आपदाए एस सम्वे भावी होती है नहीं आपदाओ के बारे में तो ऐसी कुछ जादा बात नहीं हुई दूसरा है शक्षम सरंखलाव से महान सहित्य का उद्वे होता है चलिए यह हम एक टाइम के लिए डाउट के अंदर रखते हैं अगली है भारते सहित्य का कोई विशिष्ट प्रीद्रिश्य नहीं है यह बात तो बिल्कुल गलत कहरा दोस्तों यह कहरा कि भारते जो सहित्य उसकी कोई ज्यादा इंपोर्टेंस नहीं है यह बात कर रहा है तो यह तो बिल्कुल भी नहीं होगा अगला है युद और सतंतर्ता से सहित्य का कोई लेना देना नहीं है यह बात भी इसकी बिल्कुल गलत है दोस्तों क्योंकि अभी हमने पढ़ा न जब युद हुए तरासदी हुई तो बहुत अच्छा लिखने लगे लोग और प्रेरित हुए लिखने के लिए तो यह बात तो बिल्कुल गलत है क्योंकि युद से हमारा जो सहित्य है वो बहुत ज्यादा प्रेरित होता है तो उप्सन नमबर थरी और फोर यह तो बिल्कुल भी नहीं होंगे अब दो देख लिते हैं एक और दो आपदाए एसम्भ्यवावी होती है दोस्तो इसके बारे में ज्यादतर बात नहीं की गई ज्यादतर हमारे जो बात की गई है वो हमारे साहिते लिटरेचर पर बात की गई है तो इसका जो राइट आंसर होगा उप्सन नमबर टू होगा शक्षंभ स्रंखलाव से महान साहिते का उद्विध्य होता है यानि कि इसे अगर आसान भासा में समझे तो दोस्तो जो तरास्ति वगरा होते है जो संकट के घड़ी आती है देश के उपर तो कही न कहीं महान साहिते का ओरिजन होता है तो दोस्तो इस तरह से आप बिलकुल असानी से अच्छे से पढ़ के कोश्चन का अंसर ले सकते हैं और दोस्तो यहाँ पे हमने इंगलिस में भी दिया हुआ है पहरा गरप आप यह देख लेना यह पूरा का पूरा आप चाहे तो इसका स्क्रीन सोट ले सकते हैं और उसके बाद में जैसे यह है और फिर यह है यह दोस्तो यह सारे के सारे कोश्चन हमने यहाँ पे इंगलिस में भी देरके अगर आप English में पढ़ना चाहे तो English में भी पढ़ लेना तो दोस्तो आज के लिए वसी तना ही मैं उमीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी और Reading Comprehension में आपको कुछ न कुछ साहता जरूर मिली होगी तो दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन जरूर दबाई है ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को सारी से देख सके हैं थैंक्यों दोस्तों